નमस्कार, અજે આપણે પાયના આ કવ્રોની સમજૂતી પ્રકરણ માં ખૂનો માપ્ફો એ વિશે સીખે સું ખૂડો માપ્ફં कागल लो तेने एक गड़ी वाळो अवे आ धार मड़ी छे एने एक पीजा उपर बंद बेशे तेरी ते गोठवी फरी थी एक गड़ी वाळो आ आपणो राइट एंगल टेस्टर तैयार छे आनी मदत्ती आपणे काट खुणो मापी सक्किये छियें राइट एंगल टेस्टर वड़े Ֆुणो काट खुणो लगू कौन के गुरू कौन छे ते नक्की करिये अहीं आपणी पासे 4 खुणा छे चालो राइट एंगल टेस्टर वड़े ते कई खुणों छे ये नक्की करिए सवुथी पेला खुणों P, Q, R जोईए तेना पर राइट एंगल टेस्टर नी एक बाजू खुणा नी बाजू साथे मिलावता ते राइट एंगल टेस्टर ना खुणा करता मोटों छे तेनने गुरू कौन कही शूुण हवे आपने खुणो D, E, F जोईशू। तेना पर राइट एंगल टेस्टर मुखी शू। तो राइट एंगल टेस्टर करता खुणो D, E, F नानों छे, एतले त्याने लगू कोण कई शुन, हवे आपने खुणों A, B, C, एने राइट एंगल टेस्टर वडेमा पी शुन, राइट एंगल टेस्टर नी धार ने खुणा नी एक धार साथे सडखावता, खुणा A, B, C नी बनने धार बरोबर बंद बेशे छे, एतले के खुणो A, B, C, एक काट कोण छे, अवे खुणो X, Y, Z, एने मा पी ए, एनी खुणा X, Y, Z, नी एक धार ने राइट एंगल टेस्टर नी धार साथे मिलावता, ते राइट एंगल टेस्टर करता नानो खुणों छे, एतले के खुणो X, Y, Z, एक लगू कोण छे, राइट एंगल टेस्टर वडे काट खुणा साथे अन्य खुणानी सरखामनिक थाई छे, परन्तु, बे खुणा मा कईो खुणो मोटो छे, ते चोकस कही सकातू न थी, आ माटे खुणानू चोकस माप मापवू पड़े छे, चालो, आपने खुणानू माप मापवा माटे एक साधन बनाविये, ए माटे आपने एक वर्तुणाकार कागण नो टुकडो जो शे, तेने आरिते वाली गड़ी पारता, आपने एक अर्ध वर्तुण माल शे, आ अर्ध वर्तुण सुन्य थी 180 अंस बतावे छे, आ अर्ध वर्तुण ने फरीती वाली बे सर्खा भाग करता, आपने एर्ध वर्तुण ना बे सर्खा भाग मले छे, जेमा अजे गड़ी मले छे, ए सुन्य थी 180 अंस अर्धो भाग, एटले के 9 अंस बतावे छे, हवे अर्ध वर्तुण ना बे सर्खा भाग थाया छे, त्याने फरीती गड़ी पारता, अने फरीती तेना बे सर्खा भाग करता, आपने आरितनो आकार मले छे, त्याने खोलता, अर्ध वर्तुण ना चार सर्खा भाग मले छे, तेमा सुन्य थी 9, तेना आप गड़ी छे, ते 2 सर्खा भाग करे छे, एटले अहिया पिस्ताली संस मल छे, एज रितना 9 थी 108, एनी वच्चे आपनने 135 अंस मले छे, अजी वधारे एक वकत वार्ता, एना बराबर सर्खा भाग थाय, तेरीते वाडी गड़ी पारता, आपनने आरीते भाग मले छे, जेमा, आ भाग छे, सुन्य थी 45 अंस छे, तेना 2 सर्खा भाग करे छे, पिस्ताली संस थी 9 अंस छे, तेना 2 सर्खा भाग करे छे, आम, आ गड़ी छे, एग 22.5 अंस बतावे छे, पिस्तालीस अंस अने 9 अंस तेनी वच्चे नी आगड़ी छे, ते 67.5 अंस बतावे छे, ने 108 अंस अंनि 125 अंस अनि वच्चे नि आगड़ी छे, ए 11 required पुएंट 155 अंस बतावे छे, एज रीते 155 अंस अने 188 अंस अनि वच्चे नी आगड़ी छे 157 पुएंट 155 अंस बतावे छे, आम आरीते अर्ध वर्तुण ना सुन्य थी 180 एरीते भाग पड़े छे अवे आ वर्तुण ने खोली देए तो एटलाज बीजा नीचे 180 आउंस बतावे छे आम एक वर्तुण मा अहिंथी सरुकरी पूरे पूरून एक चक्कर लगावता आपणने कूल 300 साहिंट आउंस मने छे एम एक वर्तुण मा सुन्य थी सरुकरी 300 साहिंट आउंस मने छे आ साधननी मदत थी आपणे खुणो मापवा माटे एक तैयार साधन मने छे जैने कौन मापक क्ये हवाए छे कौन मापक मां जम्णी थी डाबी बाजुए सुन्य थी 108 सुधीना कापा हुए छे એજ રીતે ડાબી બાજુ થી જમણી બાજુએ સુન્ય થી એક્સો એસી સુધી ના કાપા હય છે ચાલો કોણ માપકની મદતી ખુણા ને માપયે ખુણો B I G તેનું માપણ કરવં માટે કોણ માપકની નીચેની આડી બંદ બેશે એરીતે ગોઠવાનું છે આરીતે ગોઠવ્યા પચે ખુણાની B G બાજું જે અંક્તર સાવે એ ખુણાનું મ મળે છે આજ ખુણાને B G બાજું થી પણ માપી શકાય છે કીરણ IG પર કોણ માપકનું બાજું સેટ કરી હવે એજ ખુણાને કીરણ B I પર કોણ માપકની નીચેની બાજું બંદ બેસ્તી ગોઠવુતા ત્યા પણ આપણને ડાબી બાજું માપી સકીએ છીએ હે એસ ટી ઓ એનું માપણ કરીએ એમાટે કોણ માપકને આરીતે ગોઠવી દઈશું તેની એક દાર કોણ માપકની ની છેની ધાર ને બરાબર બંદ બેશે તેરી તે ગોઠવીશું એમ કરતા આપને કોણ માપકની બીજી એની વચ્છે એટલે કે 125 ને કાપા પર બતાવે છે એટલે કુણો એસ ટી ઓનું માપ 125 અંંસ છે એને માપ ખુણો એસ ઓ બરાબર 125 અંંસ આરીતે લખાય છે કવે ખુણો એમ એપ એનું માપણ કરીએ એમાટે કોણમાપકને ખુણા પર એમ એપ નેવુ ઓંસ નો છે એક કાટ ખુણો છે કાટ ખુણા ને આરીતે સંખેત કરીએ છીએ માપ ખુણો એમ એ પી બરાબર નેવુ ઓસ ખુણો એ બી સી એનું માપણ કરીએ એમાટે સીરો બિંદુ બી પર કાટ ખુણ્યાની મધ્ય બિંદુ ગોઠવતા અને કિરણ બી એ પર કાટ ખુણ્યાની ધાર ગોઠવી છે તેથી ત્યાંથી સરુકરી બી જી ધાર પચ્ચાસ પરાવે છે એટલે કે માપ ખુણો એ બી સી બરાબર પ્ચાસ ઉંસ મણે છે આમ આ રીતે ખુણ ન માબ સૂદે ખઈચાચા.